हेलो गाईज, इस स्टूडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Fine Organic Industries Limited के स्टॉक के बारे में कमपनी प्रफाइल की बात करेंगे कमपनी मैनेफेक्चर करती है प्लास्टिक्स, कॉस्मेटिक्स और भी बहुत सारे प्रोड़क्स जो है ये मैनेफेक्चर करते हैं फिलाल के लिए इसकी गरंट प्राइस की बात करेंगे तो 4000204.60 की गरंट प्राइस चल रही है टेकनिकल चार्ट पे भी अनलेसिस करने वाले हैं जो दोस्तों वीडियो में इंट तक बने रही है 2019 से 2022 तक का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है अगर हम compare करते हैं 22 को 21 के साथ में तो आप देख सकते हो revenue profit में काफी अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है previous 3 year के हिसाब से और सबसे main जो important चीज होती है नोरेट फ्लैक दिखाई दे रहा है जब भी आप कोई भी stock में एंटरी का प्लान करते हैं कि मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा stock में almost October मंद में 7200 से भी ज़्यादा high लगाने के बाद यहाँ पर दिखिए continuous लिए हमें stock में गिरावट देखने को मिल चुकी है अभी फिलाल के लिए बहुत ज़्यादा important जोन पर पहले भी अगर हम यहाँ पर देखेंगे May 2022 में और यहाँ पर multiple time support लेके हमें उपर की और इसमें bounce देखने को मिल चुका था तो possibility जदा रही है अगेन हमें यहीं से उपर की और bounce देखने को मिल जाए थोड़ा सा मैं चार्ट को आपको जूम इन करके बताना चाहूँगा देखिए 4,060 से लेके 4,200 का important support पर ही आने के बाद में यहाँ पर हमें काफी बड़ी bullish candle बनते भी दिखाई दे चुकी थी almost 4-5% जो है उपर के साइड में हमें 3G देखने को मिल चुकी थी क्यों देखने को मिले क्योंकि यह वाला जो जोन है हमारे लिए support है मतलब पहले भी यहीं से bounce किया था तो possibility रहेगी फिर से यहीं से हमें उपर की और शांदार TG देखने को मिल सकती है अगर आप इसमें fresh entry का प्लान करना चाहते हैं तो 4,060 के नीचे का ही stop loss रखके आपको जो इसमें entry प्लान करनी है 70% chances रहते हैं यहां से हमें उपर की और bounce देखने को मिल सकता है और बाकी की 30% chances रहेंगे हमें यहां पे इस support जो है break होता हुआ भी दिखाई दे सकता है तो stop loss को याद रखकर ही इसमें fresh entry का प्लान करें MACD indicator की भी बात करेंगे तो यहां पे हमें bullish crossover देखने को मिल चुका है जो की मजबूती के signal देता हुआ हमें दिखाई दे रहा है दोस्तों अभी तक आपने angel 1 में demand account ओपन नहीं किया है उस पे हम tap करेंगे tap करने के बाद कुझे तरह से interface शो करेगा यहां पे buy का option दिया है buy पे हम touch करने के बाद अगर आप stock को buy करके hold करना जी तो आप delivery में करेंगे same day by same day sell करना जी तो आप intra day में करेंगे यहां पे हमें quantity एंटर करनी है मान लीजे हमें यहां पे इसकी 5 quantity चाहिए तो यहां पे हम 5 quantity एंटर करेंगे नीचे में limit और market का option दिया है limit आने के stock को आप अपने मनबसंद price पे खरीद सकते हो जैसे कि stock की price चल रही है 4204.60 अगर आप इसको buy करना जाते है 4200 पे तो यहां पे आप इंटर करेंगे जब भी stock की price आप आ जाएगी आपका order जो है successfully execute हो जाएगा अब market rate क्या होता है market rate है ने जो भी इसकी current price चल रही होती है उसे पे directly आपका order जो execute हो जाता है simply हमें buy पे टच करना है buy पे टच करने के बाद confirm आ जाएगा confirm पे टच करने के बाद हमारा order जो है successfully execute हो जाएगा same process रहेगी intra day के लिए भी दोस्तोंगी जो वीडियो बनाएगी सिर्फ स्रिफ educational purpose के लिए बनाएगी है जब भी आप कोई भी stock mentor बनाएगा तो अपने financial advisor से concert करके इस में टी बनाएगा जाएगा बनाएगा लिए लिए मिलते हैं next video में झाल झाल